Hello friends, welcome to our YouTube channel Current Study Centre. Friends, आज की इस वीडियो में आप लोगों को बहुत बड़ी खुशखबरी देने वाला हूं। फ्रेंड्स, फाइनली अभी railway जो मिनिस्टर है अश्विनी वैष्णव जी, उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस किया और प्रेस कॉन्फ्रेंस में बताया आप लोगों को बहुत बड़ी एक गुड न्यूज़ मिल चुकी है सभी railway के अभ्यर्थियों को, जो जो भी बच्चे किसी भी कैटेगरी की तैयारी करते हैं, चाहे वो NTPC हो, चाहे वो Group D हो, चाहे वो एएलपी हो, चाहे वो टेक्नीशियन हो, किसी भी पोस्ट के हो, चाहे वो टेक्निकल डिपार्टमेंट के सारा कुछ होता है, Ssc का होता है, उसके बाद से जूनियर इंजीनियर का होता है, किसी भी पोस्ट के अगर भर्ती के लिए आप लोग तैयारी कर रहे हैं, आप लोग ये बहुत बड़ी गुड न्यूज़ मिल चुकी है। फ्रेंड्स, फाइनली अभी जा करके railway मंत्री अश्विनी वैष्णव जी का एक प्रेस कॉन्फ्रेंस हुआ और उसमें मैं आप लोगों को वीडियो भी दिखाऊंगा उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस में क्या कहा है। तो सारा कुछ आप लोग वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा। अभी मैं उस वीडियो को भी प्ले करूंगा कि प्रेस कॉन्फ्रेंस में क्या कहा है। उन्होंने बताया है कि मैं आप लोगों को एक समरी दे दे रहा हूँ। देखिए, उन्होंने बताया कि साल में टोटल अब चार बार भर्तियाँ आप लोगों की आएंगी और चार बार हर एक चार एक साल में चार बार और चार मंथ में करके आएंगे। किसी मंथ में आपका एएलपी आएगा, किसी किस मंथ, और ये सब कुछ मैं बताऊंगा आगे इस वीडियो में कि आप लोग किस मंथ में एएलपी की आएगी, किस मंथ में टेक्नीशियन की आएगी और किस मंथ में आप लोग का Group D का आएगा, किस मंथ में आप लोग का NTPC का आएगा। तो आप लोग वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा। अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। चलिए वीडियो को आगे देखते हैं हम लोग। देखिए, सबसे पहले क्या कहा बताया गया है इधर से railway मंत्री अश्विनी वैष्णव जी की तरफ से प्रेस कॉन्फ्रेंस में, जो कि प्रेस कॉन्फ्रेंस हुआ जब पत्रकारों ने उनसे सवाल किया कि रोज रोजगार के बारे में, और आगे मैं उस वीडियो को भी प्ले करूंगा अभी बताने के बाद से। देखिए देखिए साल देखिए नई NTPC भर्ती जून में और Group D नई भर्ती अक्टूबर में आएगी। और ये मैं आगे बताऊंगा तो सारा कुछ देखिए आगे डिटेल्स ही देखिए। railway मंत्री जी जो कि है अश्विनी वैष्णव जी, रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव जी की कल हुई प्रेस कॉन्फ्रेंस में समरी देखिए बता रहा हूँ। पहला क्या है, railway में वैकेंसी है हर चार, हर देखिए हर साल में चार बार आएगी, ठीक है। और दूसरा नंबर पॉइंट में क्या है, देखिए दूसरा नंबर में है जनवरी में एएलपी और अप्रैल में टेक्नीशियन की आएगी और जून में आप लोगों का आएगा NTPC का और अक्टूबर में आएगा आप लोगों का Group D का। तो ये साल के चार मंथ है जो ऐसे जनवरी, अप्रैल, जून और अक्टूबर, इन चार हर चार साल में। और देखिए जैसे एएलपी अभी आया, ये अगले एक साल में कंप्लीट कर दिया जाएगा, फिर अगले जनवरी में आप लोग का एएलपी का नोटिफिकेशन आ जाएगा। जैसे कि अप्रैल में टेक्नीशियन का आएगा तो अगले अप्रैल तक ये टेक्नीशियन का भर्ती कंप्लीट कर दिया जाएगा, पूरा ज्वाइनिंग वाइनिंग दे करके, फिर अगले साल अप्रैल में ही टेक्नीशियन की भर्ती आ जाएगी। वैसे ही जून में NTPC की आएगी और जो कि NTPC का अगले एक साल में जून में जून तक अगले एक साल में, मतलब कि इस जून से लेकर अगले जून तक ये भर्ती को कंप्लीट कर दिया जाएगा, फिर अगले जून में एक नया नोटिफिकेशन आ जाएगा NTPC का। ठीक ऐसे ही Group D में भी हो, होगा आप लोगों को। Group D की वैकेंसी कब आ रही है आप लोगों की, तो अक्टूबर में आ रही है। देखिए तो अगले एक साल में यानी कि अगले अक्टूबर तक Group D की भर्ती को कंप्लीट कर दिया जाएगा और न्यू Group D की भर्ती का नोटिफिकेशन फिर अगले अक्टूबर में जारी कर दिया जाएगा। तो ऐसे करके साल में आप लोगों को चार बार जो कि है एक साल में चार बार आप लोगों की भर्ती आने वाली है। तो इस किस मंथ में आप लोग नोट कर लीजिएगा। और तो बहुत बड़ी मैं खुशखबरी आप लोगों को दे रहा हूँ बच्चों। और अगर आप लोगों की वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और ऐसे ही गवर्नमेंट रिलेटेड एग्जामिनेशन का नोटिफिकेशन पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। और आगे मैं इस वीडियो को प्ले कर रहा हूँ जो प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है अश्विनी वैष्णव जी की। देखिए थर्ड नंबर पॉइंट में क्या बताएं, थर्ड नंबर पॉइंट को मैं चर्चा कर रहा हूँ। देखिए अगर आप लोग मैं बता दूं कि पदों की संख्या साल भर की आवश्यकता के हिसाब से होगी। इस पर आप सभी की क्या राय है, आप लोग कमेंट बॉक्स में बॉक्स जरूर करके बताएं, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके कि आप लोगों की क्या राय है इसमें कि हर साल में अब चार बार railway की जो भर्ती आने वाली है। इस पर प्रेस कॉन्फ्रेंस हुआ अश्विनी वैष्णव जी का। देखिए मैं प्रेस कॉन्फ्रेंस अब प्ले कर रहा हूँ, क्या कुछ कहा है, और अपनी आप लोग अपनी राय दीजिएगा अपने हिसाब से जरूर कि क्या हुआ है, क्या सही है कि गलत है, ये निर्णय लिया गया है। चलिए मैं वीडियो प्ले करता हूँ।
आपका क्या क्वेश्चन था सिद्धार्थ भाई?
दूसरा सवाल ये है कि जब हम रोजगार की बात करते हैं तो railway को लेकर लोगों की उम्मीद रहती है कि रोजगार आएंगे, और जब पिछला जनरल इलेक्शन था उससे पहले एक तरीके से जी।
देखो, अभी अभी एक लाख चौवन हजार लोगों का रोजगार कंप्लीट हुआ है। एक लाख चौवन हजार, एक लाख चौवन हजार लोगों का, डेढ़ लाख लोगों का रोजगार अभी कंप्लीट हुआ है। एम्प्लॉयमेंट ऑर्डर्स मिल गए, लोगों का रजिस्ट्रेशन हो गया, आगे जॉब में अब उनके ट्रेनिंग के लिए लोग जाने लगे। जैसे ही ये प्रोसेस कंप्लीट हुआ, नेक्स्ट प्रोसेस चालू हुआ। बहुत लंबे समय से सबकी डिमांड थी कि इसको एनुअल बनाया जाए। एनुअल इसलिए बनाया जाए, अगर चार चार पांच पांच साल के गैप में आता है तो कई लोगों की एज निकल जाती है उसमें से, राइट। इसीलिए अब एनुअल सिस्टम की तरफ मूव कर रहे हैं। जनवरी में, अप्रैल में, जून में और अक्टूबर में, इन ये चार जो चार बड़े चंक है, एएलपी, टेक्निकल, नॉन टेक्निकल और ग्रुप लेवल वन, ये जो चार बड़ी कैटेगरीज है, इन चार बड़ी कैटेगरीज का साल में चार हिस्से किए गए हैं कि जनवरी में स्टार्ट करें एक जो एएलपी का, दूसरा टेक्निकल स्टार्ट करें अप्रैल में, नॉन टेक्निकल स्टार्ट करें जून में और अक्टूबर में स्टार्ट करें लेवल वन, और ये साइकिल चलती रहे। इस प्रोसेस पे सर, सारे के सारे कैंडिडेट्स की ये डिमांड लंबे टाइम से रही है कि चार चार साल का जो फेज होता है, पांच साल का फेज होता है, कई लोग एज बार हो जाते हैं उसमें। ए-, एक हर साल आपको अपॉर्चुनिटी मिलती रहेगी तो सबको अपॉर्चुनिटी मिलेगी। इस थिंकिंग के साथ आगे बढ़े और इसी थिंकिंग और इसमें भी जितनी रिक्वायरमेंट थी उससे ज्यादा अभी नोटिफाई किया है। एक साल के हिसाब से जो रिक्वायरमेंट है, एक साल के हिसाब से अगर जैसे लोको पायलट का मैटर है, कितने लोग रिटायर होते हैं उससे ज्यादा लिए हैं, राइट। टेक्नीशियन का है तो टेक्नीशियन का जो अप्रैल के आसपास, अप्रैल से पहले ही निकल आएगा, क्योंकि हम लोग वो मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट को भी अवॉइड करना चाहते थे, वरना नॉर्मल प्रोसेस में अप्रैल में निकलता है टेक्नीशियन का, पर मॉडल कोड ऑफ कोड को अवॉइड करने के लिए पहले निकाला है। तो जनवरी, अप्रैल, जून, अक्टूबर, फिर अगले साल वापस जनवरी, अप्रैल, जून, अक्टूबर, फिर अगले साल वापस, इस हिसाब से ये प्रोसेस कर रहे हैं।
सर एक साल में कितने, अ, जॉब्स निकलेंगे इसमें?
डिपेंड करेगा जिसकी जितनी रिक्वायरमेंट है। हर एक जोन की अपनी अपनी रिक्वायरमेंट आती है, हर डिवीजन की रिक्वायरमेंट आती है, हर वर्कशॉप से आती है।
कोई एस्टिमेट नहीं।
एस्टिमेट बनता है, बन के ही तो निकलता है, फिर एस्टिमेट बन बन के निकलता है ना, फिर हर एक कैटेगरी के लिए अलग अलग बनता है। अभी डेढ़ लाख लोगों को जॉब दिया है। आप सोचो उस एग्जाम की कॉम्प्लेक्सिटी, पांच सौ से ज्यादा शहर, कितनी शिफ्टें, हजार से ज्यादा शिफ्टें, पंद्रह लैंग्वेजेस, एक एक करोड़ लोग एप्लीकेशन, कहीं पे कोई कंप्लेंट आई?
जीरो कंप्लेंट, कहीं पे कोई paper leak, zero paper leak, complete हुआ ना एकदम ट्रांसपेरेंटली। पार्लियामेंट में हमारी ऑपोजिशन के लोग, कांग्रेस के एक एमपी बोले कि आश्चर्यचकित है कि इतना बड़ा एग्जाम, अ, कैसे बिना कोई पेपर लीक के हो गया। तो एक उस चीज को भी तो देखो।
Thank you sir. Thank you. Thank you sir.
अभी आप लोगों ने अश्विनी वैष्णव जी का प्रेस कॉन्फ्रेंस देखा फुल, और आप लोगों को इस पर क्या राय उनके प्रेस कॉन्फ्रेंस पे क्या कुछ कहे हैं, सही निर्णय लिया गया कि गलत निर्णय लिया गया, आप लोग अपने हिसाब से बताइएगा। और अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thanks for watching. और ऐसे ही गवर्नमेंट एग्जाम से रिलेटेड नोटिफिकेशन पाने के लिए, चाहे वो किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम के railway हो गया, चाहे वो Ssc हो गया, चाहे किसी भी डिपार्टमेंट के एग्जाम पाने नोटिफिकेशन पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thanks for watching.